नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़ा डालते हैं अपने शेहर और रासपास की हल्चल पर फरीद कोट पुलिस ने एक बजूर की कतल की गुत्थी को 24 गंटों में सुलजाया पतनी ही निकली कातिल जालांधर ग्रामीन पुलिस ने दो नशा तसकद महिलाउं को पिया कब पांच ग्राम हेरुईन की ब्रह्म अमरिस्तर के कट्रा दूनों में दो पक्षों में हुआ विवाद एक पक्ष के दो लोग रुए खायल और अब भलचन विस्तार से फरीद कोट के गाउं धाब शेर सिंग बारमी बत दिनों साथ वर्षी प्यारा सिंग नमक एक बज़ुर्ग का किसी अग्याद ने सिर पर वार कर कतल कर दिया था जिसके बाद फरीद कोट पुलिस तोरह इसमामले की गहनता से जांच शुरू कर दी गई थी जांच के दोरान पुलिस को मृत्त की पतनी पर संदी हुआ और पूच्टाच के दोरान मृत्त की पतनी ग्यान कोट ने अपनी पती की हत्या करने की बात कबूल ली गारत रपने कि इस कतल केस को पुलिस ने 24 घंटों के अंदर-अंदर सुल जाने में सफलता हासिल की है बुरी नजर रखता था और अपनी हवस को अंजाम देता रहा था गतरातरे भी जब प्यारा सिंग ऐसी हरकत कर रहा था तो उसकी पतनी ग्यान को और से रहा नहीं गया और अपनी बेटी को बचाने के लिए उसने अपने पती के सर पर वार कर दिया जिसके मौके पर ही मौत हो होगी फरीद कोट से हल चल के दिये गरपरित सिंग की रिपोर्ट दोग स्कॉट भी पहुंचा को इन सिख तीम भी उत्ते पहुंची ते अल्माइट वी तीम विच वी लेट बाइस प्यूदी जस्नीट सिंगी इंग्लूदी ब्स्प्ड अधिस्प्ड शाथे को रिंचाज सी आई ना दी सारिया वख वाफ तिमाने बात मेंत कर दे हुए पूरे केस दी गुथी जड़ी हैगी वो कल शाम तक सुल जाली इस केस ज़ इन्फोमेशन मिलंग दो वाज असी फिया रिजिस्टर के थी फिया नंबर 54 अंडर सेक्शन 103 सब्सेक्शन 3 oblique 5 P.S. साधिक और फाइनली शाम तक जड़ी में कल्प्रेट सी उननों असी अधिक पीछे मोटेव यह सी कि ए जड़ा डिसीजड सी यह इडी बेटियां ते गल्प मज़र लगना सी उन्हें कल्पी एही कुछ करंडी खुशिश किती ता उन्हों बचान थी चकर्च ए जड़ी लेडी सी घ्यान गॉस में अपनी बेटियां नों बचान वास्ते ओते और उस एक इंजरी की वज़े से ही ब्लेटों डेस यह इस यह भी कह सकते हैं कि एक सेल्फ डिपेंस किता गया एक मुर्डर सी हुना नों उस तो बाद असी जदो पूरी गया हैं कुछ किछ किती ता फिर यह सारियां चिज्जा जड़ियां हैं कि निकल गया है यह जड़ा बाद पूरी जड़ा खोटना दिनो वसी क्यां हैं कि ओधिन अली वार किता अद यह कोई प्रीम्धिटेटेटेटेटेटेटेट ब्ल्डर नेसी दो प्राइन सी यह जड़ा पैस्टी की जिड़ा हैं कि एम अन्ध अरली मॉणिंग एस पास यह सारह इंसुड़ा हैं आपर एक कफल ची एक क्राइम ऑफ पैशन होया ते वो फिल गड़ा होदे हचाया उन्हें अपने आपनों की पचानदी गोशिश किती ते सिर्टेवार होया उन्हें जाल अंदर ग्रामीन पुलिस ने दो नशा तसकरों को कबू करने में सफलता हासिल की है इस समंद में जानकर इदेती हुई एससपी ग्रामीन हर कमल प्रीट सिंग खक ने बताया कि गुपत सूचना के अधार पर पुलिस ने उक्ता अरुपियों को ग्रिपतार किया है जिनके पास से पांच क्राम हेरुईन भी बरम्मद हुई है उन्होंने कहा कि पकड़े के अरुपियों की पेच्चान कमला और जगीरो दोनों निवासी महला लंगडियां गुरायां के तोर पर हुई है उन्होंने बताया कि फिल्धाल दोनों अरुपियों पर मामला दर्च कर आगे की पूछताच की जा रही है जिसे और भी खुलासे होने की संभब ना है महाण जोग SSP साफ जलदर दियाती सदार हर कमल प्ली सिंग खक जीदे दिशान लग दिशान ते मैडम जिसरूप कोर IPS SSP Investigation सार DSP सदाल लखवीर सेंग DSP Investigation सार जीदी निगरानी येट CIA स्टाफ जलदर दियाती दी पूलिस ने तेने नशाद असक्राम का अभी किता है जावेद अनसारी अदर्श कुमार उजमाना दी एक औरतवी है जो यूपी तो अफीम लिया के जलदर दे एलियेट से सपलाई कर दे सान जिना दे खला मुकत्वा नंबर 80, 1885 अड़वी सेक्ट थाना लांबड़ा विचे दर्जिसर कीता है इना परसो दो किलो अफीम परामद किती के लिया इना नो पेश अदाथ करके दो दिन दर्माद हासल कीता गया है अमड़िसर के थाना डी डिविजन इलाके गट्रा दूलों में देरात दो वक्षों में विवात हो गया जहां एक पक्ष द्वारा बताया जा रहा है कि देरात दो नौजवानों ने उसके पती और भाई पर हमला कर उनके साथ भी मार पिट की जब वे उन्हें छुड़वाने के लिए गई तो उसकी इज़त पर भी हाथ डाला गया और उसके कपड़े फार दिये गई वहीं पेडित महिला ने बतायों कि उसके पती और भाई को इलास के लिए एस्पतार मी परती करवाया गया है और इसकी शकायत पुलिस अदिकारियों को दे दिगी है तो वहीं थाना डी डिविजन के पुलिस अधिकारी ने बताया कि देरात कटरा डूलों में दो पक्षों में विवाद हुआ था जिसके चलते एक पक्ष को चोटे लगी हैं जिनका सिवल अस्पतार में उपचार चल रहा है उन्होंने कहा कि फिलहार में ममली की जांच कर रहे हैं और जांच के बाद बंती कारवाई की जाएगी अमरे सर से हलचर के लिए सुनीर फोसला की रीपोर्ट की की चीज है कि इनने ओमारे जड़ा साहीला होदे चकर बड़े आरे सिर्चे साथ लगी होई यह मेरे हस्बन दे कान दे बिच्छे लगी हैं पोदे भी जाधा लगी तो सीवल होस्पिटले विकी ते शीवम उड़ूट की आंटे कने मेरे क्या ज़ित खें विकी दर शीवम दून सके परा आगी है एकली का सूरिया चरिंद है इननी मेरे जड़ान बचाद लेंगे इनन अने मेरी जतनौँ आतबाया मेरे कपड़े तो मैं चुनी तो बह गयार गयी सी बजी इननने मेरी कमीज नों फढ़िया मेरी कमीज पाटी वह कि पुल्स पचार्शान शुजाशन नहीं कि दॉप एस आकार दिया ओक आना मेरा नाम पजी सूमीत कि वर जाने जाने पैने कार मैं अपने पहने कर दोंग एक कम में मैं बेट में करता या नाफ प्रावान करता है तुछ छीज नाफ भर जान कहा है तुछ फोन करता है तुछ प्रावान वाओ करता है तुछ धिननों मरजी आठाला थैस कि अन्य जाने किया है तुछ अधा गुड़ Susse रानी रंजिश नहीं जाने, bez अजदू, किर जो किते हैं गया जीज, कृट मीन कहना है, सैंके कईड की कर झान करने लिए है send sagt, कर दो बना हमसी में, मेरा जीज, कसे दो नहीं कानने, जाए हो जो जो झुग में वी प्राणी रंजीश निया। जए चबड़ा है ते जड़ी नेक्स करवग करानागी असी मिल्यार थे कोड़ यह थे फिर ने करदें आपता दे हम फिरेसी करवग करें सोशल मीडिया पर अब्रेसर के मजीठा रोड की एक वीडियो तेजी से वाइरल हो रही है जिसमें पुलिस वारा एक व्यक्ति को धक्के के साथ घसीच कर गाड़ी में बिठाया जा रहा है गौरतलब नहीं की एक दोकांदार और ग्रहक में बहस हुई थी जिसके बाद पुलिस मौके पर पहुँची और पुलिस ने गाहरा को गसीच कर अपनी गाड़ में बिठा लिया उससे युवा के साथ एक छोटी बच्ची भी थी और बच्ची रो रोकर अपने पिता को बचाने की बात कर रही थी लेकिन पुलिस ने छोटी बच्चे का कोई भी जहास नहीं किया और जिसकी तस्वीरे सोशल मीडिया पर वाइरल हो रही है तो ही दुकानदार के लड़की ने बताए कि एक जूखा को उनकी दुकान पर अपने बच्चे के लिए जूटे लिन आया था उसने काफी शराब पी रखी थि ज़रुणा पैसों के लिए निद दिन को लेकर उक्त वग्ता उसके पिता के साथ विवाद हो गया उसने उसके प बातापाई करने की कोशिश की जिसकी वीडियो भी आप देख सकती हैं तो वहीं पुलिस अधिकारी ने कहा कि जब वे मौके पर पहुंचे तो उक्तियू वक्ती उनके साथ जगड़ा करना शुरू कर दिया जिसके बाद उन्होंने उसे नई जाकर उसका मेडिकल करवाया जि कई अपने बेटे जनाल साधी द्गांटे चपने इनाही थे बासों से चपने लड़का हुदा शोटा बेटा आगा है ते नाल हाब गे ही उन्हानने नइनीके ड्रंक जिती है तो ली भी बासो बार आगे उन्हानने तके मारन नाग प्रीस ओनी आ और पुलिस हो ना करमचा बड़ा अल्कोल किता है कि नूँ पुछ नी समझन जाए कोन बंदा है कोन मुजूरूपया बाट सारे नूँ हती बैइया हो बास इन्हीं कालगा था जाए हो इन्हीं गाल दा वीडियो बाइरल हो रही है अदे वीच्छा ही कि अभी ओ जिनों वीडियो वीडियो तो वाहरेल पाली वी पाली वहन जांदे शकता बत एकने सच्छों जांदे धेने ने उन्हीं हम जांदे बच्छे रहूं दी एा पहले ठाट सट ही आट जाल प्लीस वीडियों पाली जांदे जांदे बच्चे रहं परिएम प्ली ry आध सब्सक्राइबले यह सी दो शलें परग मतलब बीडियो और भटचा रुरु याजी नोग पर शुंचा यदा पर अल्कोल ही बागी उन्नूम पता यह चाहिए अन्य पादर साप में नेसे नोगांगी परपर नेसे चहीं पाजी अंज इंत गाला कटियां पाजी उन्नूम दुकारं तो बहार रख्यागी गाला आपने पेटें चपल लेना है उसमाइन जान जाना कोशिन नहीं नहीं पता है अही ते पुलिस हो थे हाथ चुक्या ना फिर पुलिस उन्हें उन्हों एथे चौंकीला आजी आए नहीं कोशिन नहीं जान गाली नहीं नहीं है कि खाल शामी सब्सक्राइब काला माला चौंक चिनाका लगा हुए थी ते काला माला चौंक बेची ही एक पिंकी शू हाऊस है गिया शूज दी दुकान उथों तो एब विकास सेंग जड़ा नशेवे चिनठ्या हुए थी उन्हें बेटी नार आया थी बेटी ने अधार ने 65 साल दे एज़ ने उनार तक्रार हो गया मिस्टर मरवाहा नार उन आनों ने थप्रतोपड मारं लाग पया ते उन्हों जरु रोकिया ते वह वारों पुलीस लागी सी जरॉडा पया साड़ी पुलीस कर्म जारी ड़ेवी नाकर उत्यों पोजी गया मौके दे ओ वह पुलीस वाड़ी नार भी नश्यदे वेचे अतोपाई उन्दा थी फिर उन्हों लेया के उदा मेडिकल करवाया ते डॉक्स आप ने मी उदा ज्यादा नशाव उन्ता लिगा है ते उदी 108 high 170 BNS ते वेचे कारवई करके उन्हों पीतिकी पर साथ कितना है किते समाल उत अबिसर के अटारी शेत्र के अलगलग गाउं के लगवग चौध हैं लोगों के साथ लाखो रुपियों की ठगी का ममला सम्झिया है जिसके चलते किसान जफ्य बंदियों द्वरब पीडित लोगों की हक में अबिसर पुलिस कमिशनर के कारेले में पहुँचकर ठकी करने वादिया रुपियों को जल्द से जल्द काभू करने की अपील कीगी इस दौरान किसान नेता काबल सिंग ने बताया कि लगवग एक महिने से ज़्यादा कासमी बीद जाने की बाद भी अभी तक कोई कारफ़ नहीं कीगी और नहीं शुकायत देनी वाली किसी भी पीडित परिवार को बुलाया गया जिसके चलते सभी पीडित परिवार पुलिस कमिशनर कारेली की बाहर एक ठावी और इंसाफ की गुफार लगई तो वहीं पुलिस अदिकारी ने बताए कि उनके पास अठरे के करीब पीडित लोगों की बियान आई हैं जिनके साथ बिदेश वेजने के नम पर ठगी मारी गई है उन्होंने कहा कि उनके दोरा चार लोगों की खिलाफ बाई नीम मामना दर्च करवाया गिया है और उनके दोरा कारवे की जा रही है दोनों पक्षों के बियान दर्च किये जा रहे हैं जो भी दोशी पाया गया उसके खिलाफ बंती कारवे की जाएगी अम्री सर सी हल चल पिली सुनी खोस लगी दीपो अपने बच्चियानों बार पे जनवासते कोश वीरेना ने आव परसनले पहे दिते किसे जंटनू ओ बल्देव सेंग एजन्टे या ते ओ दे नाले को कोई लेडी से आजरी अकविंदर कोर पतनी जर्नायल सेंग गोल्डी जिदा ये सीनियर अकविंदर कोर सीनियर दा दे य अपना कारबार वेज केस ने इस फिर वेजन्टान पहे देते विखो एजरी एजंट फरजी एजंट बने ने जुड़े चंगा कोई काम कर दे साथे बच्चे नू बाद निव जी लैंड अंगलाइंड अंगलैंड कनेटा वगरा पएदे अमेरका पएदे ने ओनना दा वे अक्षिन उख्राब कर देन पुल्स कम्ब्लेंट किती हैं सर चुरिंजानबर कमरें पर्चा घटाओ तो फिर रही कसान जुनी नगे बेंटी किती भी हादी मदाद किती जाए पास्टोड में पंदरा मंदें सर सारे लोकली है अजयनट किने पाटनर है अजयनट तेने जयने सर अकविंदर को वाइफ ऑफ जनरायल संग गोल्डी ते बल्देव सिंग बल्देव सिंग तुरू ओगे पहे देते हैं अनुनक सारी रिकार्डिंगा टिक्टा सब करें डुकाए गाए तीक को तमें दिखातने टिक्टा में से लिए अगले जान विना पहेला है सटको किन्यें की नाम से उतर बल्देव वह दना एक जड़ा जिरे कारे कामकरते जन्तीजा उता ना बल्देव से गहीं ते जड़ी मेडम है उतना अकमिंदर को रहाए जर्णल से गया ति ए इन सारे बैंदे औरे कारी बल्देव से थे सब्सक्राइब ते तोटल अमाउंट दे चुके ने सारे लोग लेता हैं तोटल इसाथ डिया पेमट की तिक ती यह उत्या जिदी बैंक तुटल इसाथ पर एक क्रोर ते आठ लाकर पादि जडी ठकी बजिए इस वह पेमत की तिसी वह अध्या दोड़ा ने पैश्टिती है अध्या बंदया ने वे कोड़ चुपाइट है चेक हैनो पहला सब्सक्राइब थोड़ा बदर वड़ा पाई अब आपकार देने इना सानु लाक लाक दे चैक देपी तोहीं जिड़ा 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 जागा तुहीं देदो जिरो त्री गई चैक साथे जेब चा ओधे वे चांदे पहेना ट्राइब दे लाए तानु पहें दे ले एक आलनो आई चोगधा मीना फेर चटा गया ट्री ने जिड़ा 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 ए अग्शाइब ना बाहर जान लेगे कोई अपने ठारा कर पेड़ता है कि नहां वापवा पंत्राइब रहते एक द्रफास फेची ने तियम त्रफास था निए जैसे महीं सारे अन्टेशिया तो किने जाना व किला आप कंप्लेट तैव जाना देख लाएगा लाँ दौ छर घगाए ने ने फिरन द्लाएगा थाहिए चाहु जिंदे किन्स फिरने अमाउन्ट और देवलों की कार वही किती जारिए हैं? अजी मैं ब्याहन जो हरा था पिचान तपिछ कार था किता जारिया अपा कोई आतमे की पीड़ते हैं वहाजर अनलिट बाकी है उनना थे वही जारिया जो पर मगन दो रखे देगा तुझी बाड़ी है सब्बर काया था भाजी है पिलकल उने ब्यान होगे उना था की कैना जी वो एक ते अपना अपने रहों को नोड़ी दास देने है जी ताकि जो असला समर्णों के तस्तावीस पुतां में था रहा है इनना थे खोल भी और चेक भी ने इनना थे पोल सारी पूर्व संसद्व पूर्व राच्व प्रधान श्वेत मली की राच्व सचिव सूरज भार्दवाज रिशेशतार पर शामिल हुई इस दोरान उन्होंने कहा कि देश की आने वाली प्लोडियों को अंग्रेजी साशन की जुल्म और आजादी की युद्धाउं की कुर्बानियों से अवगत करवाने के लिए ये केंडल मार्च निकाला गया है अंबिसर से हल चल के दिए सुनी खुस लगी डिपोड़। डॉप्तार राम चाव्ला जी भी करे ने गॉतम अरोड़ा जी भी करे ने अल्का जी जिने मैला मोर। प्रांत और सूर्जी मेरे छोटे बाई जिड़े पाजबादे सचिव ने ओवियु पस्तित ने अलका जी जिड़े महला मोर्चावपाद यक्षने और भाजबा कारे करता और मत्र शक्ती आज इकठे होए हैं क्योंकि प्वारत शहीदा ने अपने प्राहन नुझावर करके अब्रोस्तोबाद महात्मा गंडी जी और महात्मा गंडी जी दिना सरदार पठेज जी और लाला लाजबक्त पत्र времени शहीद पगष सिंग्डी शहीद राजगुरु जी शहीद सुधिव जीड उदम सिंग्डी द्यांत त पुर्बानिया करके अज जीव अजादी थिया अब आवावा मान रहें और साड़े प्रदान मंतरी और बाख्दावी उस्व मनाया गया और जल्याला बाग्दावी संधरिय करन्कार्विता चुनि जीदा जी तरती है सो 15 अगस्त मैं बेंती करांगा सारे देश वासियानू के तुम भूलना जाना उनको जनाने अपने जीवन कुर्बान करते जरह याद करो कुर्बानी जो शहीद हुई थे उनको उनकी जरह याद करो कुर्बानी के ओ लोगा ने तो अडिय जाती लेई चाहि अंग्रेश थी उस तो बाद अज देश अजाद है और देश विश्व शक्ती बनन जा रहे हैं और प्रदानमंतिर नरंदर मोदी जी ने वदा कीता है तो लगातार तीसरी अरी को प्रदानमंतिरी बने जो उनने वदा कीता है कि एस देश नू आतम निर्वर बनाना इस देश नो आर्थिक तौर ते दुनिया दी पहली शक्ती बना रहा है तो अज भारते जंता पार्टी ते राश्टर प्रक्त पार्टी है ओदे अलो एक 15 अगस दो प्लक्षिज एक केंडल मार्च लारंस रोड चौक ते निकाले आगे है बस सारे देश वासिया नो इस अज से फस्ति महान उस्साव ते खुदाई देश लखने स नेरिया मैं मंदर परदान नौर सपंचायता थी यह 15 अगस तर दीनेया चंडा देश नोना वां अही हर कारदे वेचे त्रंगार रहोना है जिडा साथे दिश्धी सरकार कार वो उढ रहों साथे देश देश्धे तक जागर्त करना क्योंकि देश्टे चंडेवी पिंटूपा जी चिला पर्दान हरुंदर्सन्डू जी जनने प्रोग्रम रखा के पीता सारा तरही सार्य देश्टेवीडी है छोना है ने पर 11 गस्त द देना आपना बारत मता की नमस्कार मैं शूतिविच महिला मोचा प्रेजिडएंट बागे जन्तापाटि आज असी कैंडल मार्च काडरें हैं शेहिद्दा नुप नमन का रहें जिना दी बदॉलत हैं आसी 15 अगस्ता दिन देखें जिना दी बदॉलत हैं नुप अजाती मिली जिना गरन असी अजाध हिंदोस्तान चेसा लिटा सीगा जरे साड़े कारन देश करभान ह चाहिए अज़ाद हो सकी हिंदोस्तान अज़ाद हो सके उन्हानु याद करन लए आज अमरी सरवासी सारे उन्हानु कैंडल मार्च कारके जला कि अनुद याद का रहे हैं ते अनु अपनी आपनी शदान्जली दे रहें करें नॉबल्टी चौंग ते कड्या जा रहे हैं चरसी एथे खरे होके चहिद्धा नू याद का रहे हैं ते उना नू छदांजली दे रहे हैं सही लोग करनों फिलय करांचा मांगे के जिना ने सेनू अट बारत नू सHH कारणों कुर भान होगए सहनू भी उनादे सखाय मार्श्ती चलना चाहिदा है और बारत ले अपने देश वाटन ले कुछ करना चाहिदा है जैह एन जैबारत एक सो चौध हैं बटालियन रेपिड अक्षन फोर्स ने सोतंतरता दिवस के प्लक्षमी कुमांडेट अश्वनी कुमार जा के नित्रित्व में हर घर तिरंगा अभ्यान के सफल आयोजन हेतू 9 अगस्त से अलग-लग स्थानों पर एलियूं का आयोजन किया जारा है जिसमें बटालियन की सभी अधिकारियों और जवानों ने बढ़ चड़कर भाग लिया इसी के तहत 114 बटालियन में बाइक रेडी का अलग-लग स्थानों तक आयोजन किया गया जिससे कमांडेट अश्वनी कुमार जवान ने समोधित करते हुए कहा कि तिरंगा हमारी दीश की आन पूसी रंधावयम लिदडणा गाउं मी कीगई जवानों द्वारा देशवक्ति भाव की उधोष के साथ देशवक्तिगीत से लोगों को प्रत्साहित भी किया गिया इसके साथ है जवानों ने स्थानीय लोगों के बीच तेरंगी का वित्रन किया और उन्हें तहरंगा फैराने के महत्पके बारे में जाकरो किया। इस पहल के माध्यम से आरे अपने देशपक्ति की भाजना को और भी प्रभल करने का प्रियास किया। जो अलंदर से हल्टर के लिए केमरामेंट सोरेंद्र बाबा के रिपो। जो हैं सिविल सुसाइटी उनके दिलों में तिरंगा के प्रती अवेरनेस पैदा करेंगे इनियन नाशनल प्लैक के लिए और देशभक्ति का भी जजबा उनके अंदर पैदा करने की कोशिश हम करेंगे। मेरे मुहीम में इस मुहीम में मेरे अधिकारीगन, मेरे एसोस और मेरे सारे जवान मेरे साथ हैं। और इस मुहीम को हम अच्छी तरह से अंजाम तक पहुँचाएंगे। इसके लिए आप लोग का विशेश रूप से धन्यवाद मेडिया परसंस का थैंक्यू सो मच जय है। साहिब जाधा अजीद सिंग संसान वरकर्स कलब रेल डिबा कारखना को पूर्थला में दूसरा तीज उत्सा विवम टैलन्ट हंट प्रतियोगिता का यूर्जन संस्तान के सांस्कृतिक सचे वबतार सिंग की देखरिक में किया गया। जिसमें भारी संख्यों में महिलाओं व लड़कियों ने उत्सा पूर्वक भाग गिया। इस कारेकर में रंगोली, मेहंदी, पोर्ट पेंटिंग, प्राफ्ट, वर्क, पर्स, मेंकिंग, गीत, संगीत, वडास, प्रतियोगिता के साथ साथ विशेशकर तीच, क्वीन, प्रतियोगिता भी कर पाईगी। इस अफसर पर महिला कल्यान संगटन की सदस्या हर्पित कौने मुख्यतेदी की रूप में शामिल वोकर विजेता रहीं प्रतिभागियों को फुरुसकार देकर सन्मानित किया। अजू कपूर ने निभाई तीच क्वीन का ताजव सिम्टन कौर के सिर सजा जबकि दूसरे स्थान पर रस्पृत कौर रही। इस कारेकरम को सफल बनानुमे संस्थान समिती की सदसे आदेश कुमार, विनौत कुमार, हतपृत सिंग, हश्वनी कुमार, अनित कुमार, आचन नाहत, दीपक नाहर, मान सिंग ने भी अपना विशेश योगतान दिया। सार्यानू प्यारबडी जसिकाल, मैं कुल्टर सेक्टरी अवधार सिंग, रियल कुछ प्रेक्टरी को पूरतला, सैब जदाजी सिंग स्थान वरक क्लब वलू। दास त्रीक नू जड़ा पातीज दा फेस्टिवल कराया, बहुत ही तुम्ताम नाम जड़ा बाव मनाया गया। ज़ेश में जबत जड़के लेडीज ने हेसा ले आज, और जड़े कॉम्पुटिशन जीगे बहुत वदिया रहे। और स्पेशली थैंक्स मैं करता हूँ अपने सेव जड़ा जी सिंग सस्था वरक क्लब दे प्रेजिडेंट शिरीबल देव राज जी दा, उना दे मिसीज एते साथे वे चीफ गेस्ट दे तो उरत आये सेगे, श्रीमती हर्पीरित राज, उना दा भी स्पेशली थैंक्स अ इस पोचे सिगे, अंजू पूर जी पॉंचे सीगे, टिवी शो अले और कमलेश गूर, आटीज सादे पोचे सिगे, और रचना सिवार जी ओ साड़े पोचे सिगे, उना दा भी स्पैसली जडाय के पोचे देया, जी आनु रेलकम किता, आजे साथ नस तानंवाद कर देया रहें कि उनने जेडावा इस प्रोग्राम नुवा बड़ा ही अंजोए कीटा और ना ली जड़े हार अपनी जट्रिक्ती जड़ी हार पूमिकाल जड़ी हा धीजहिकी और जेडा ए टिजड़ा फेस्टिबल जड़ा सिकना अमीस ना वाद्टो आया सीगा कापी पर मैं कैदर ब्रोग्राम और सारे जड़ी लोग सीगे टाइट होगे सीगे इस तर के अची जड़ी कोशेच रहें कि अगले सार जड़ावा एनू तो देंदे वे चड़ावा कर मोदी कोशेच रहें किती जाएगी सश्रिकार मैं शीदर शाया इस तीज फेस्टिगल टे एज एकर रोल प्ले किता है ते मैं शुकर गुजार हां साहिच जड़ा अजी सिंसन स्थान पूरी कमेटी दा जो मेनू हर कॉम्पिटिशन होवे जा फॉंक्शन होवे एकर दी जोल कर दे हैं ती इस वार ती जड़ी उ कुछ महिनावां में खुनरता पथे रहा है बटो सुनों पॉन स्टेज दे अपना देज दें दिखास दे कुछ का दे मजबुरिया हम दियान ते कुछ जो ना दे आपने मजबुरिया हम पॉना वास्ति एक है ओंस्टेज कॉम्पिटिशन दा उप्राला कि ताकि एधरी च मेंदी कॉम्पिटिशन से रंगोली कॉम्पिटिशन से वेस्ट मुटीरियल तो खुछ बनाना होगे पर सब नाने हों इस काफी तरह दे कॉम्पिटिशन कर आए ले करवाई के ती महिनावां दे बीच बाद चटके हिस्सा लिया एदी विच साथी स्पोंसर सी गे और पार्थी सेक्ट्री वर्क कलब जिननों असी साम जदाची सी संसार रेंडिबा कारखाना में नाते भी जान दे यां और असी एद दूजी वार ती जुस्तर दा कारेकरम संजोया है और जिदे विच साड़ा जड़ा सशक्त वूमेंस दा एक सपना सी वारी संक्याज महिलाम में कुडियाने पाग लाके पूरा किता है और उदे विच उनने अपनी जड़ी चुपी परतिबा नों जागर किता है असी उदे विच ओन दा स्पोर्ट कंपेटिशन और ऑफ दा स्टेज कंपेटिशन दून नहीं जी कराए है और जिदे विच काबली तारीफ तुसी वि जी जाए सी खास कर मैडम कमलेश मैडम आल इंडिया रेडियोतों रचना मैडम दूद शंतों और अंजु कपूर एक्टर बहुत ही वदिया टांग नाल उनने बड़ी मांदा ही ना बड़त वेबाकी नाल डाउन टू अर्थ हो के उननने साड़े कारगरम नों जड़ा उन मैं री डाउनने वी रेडिया चार्डम कराओ ब्रण आए है कृट्व मुकाबले क्राइल गीत मुकाबले कराई है कृपड़ांस मुकाब्ले कराए है और शाष क्राइब प्रणिय कराइब हाप्र Best तो तराशिया है जयाल अंतर से हलचल की दिव किम्रमेन पवन कानूशिया की रिपोर्ट हम भी स्टीस को बहुत जादे एंजॉय कर रहे है और हमारा जो नौलेज है वो सब इंक्रीज हो रही है नमें बहुत मजा रहा है सावन अश्टमी पर हिमाचर परदेश थे तो माचामुंडा धाम में पंजाब की भेवेन संस्थाओं की तरफ से शर्धालों की सिवा के लिए अनई प्रकार की विंजनों की लंगर जारी रही माचामुंडा धाम में चल रहे भंडारों में जालंधर की संस्थाओं में परच्छीन काली माता मंदिर मोता सिंग नगर चालंधर की तरफ से लंगर लगाया गया जिसका शुभरम पूर्व सांसल सुशीर डिंकू ने किया इस दोरन उनका स्वागव शिव शर्मा संदीप लगी नी किया इसी के तरहें जैमाहिमानी चामुंडा सेवा समिती की तरफ से लंगर लगाया गया महमाई चेंतपुर्णी सेवक सवा किलाम हुला नतरा जो स्टील उन्दिया के सयोग से भी लंगर लगाया गया श्री चामुंडा नंदीकेश्वर नंगर समिती 143 सादर्श नगर श्री चेंतपुर्णी सवा बस्तीशेक प्रच्विन काली मता मंदिर मोता सिंग नगर जालंधर माचामुंडा धाम में श्री चामुंडा सेवक सवा तरंतरन जैम सिवक संग बाजा पीर बोदला श्री चामुंडा वेलफियर सोसाइटी अमरिसर माशारदा लंगर कमेटी बठंडा श्री चामुन्डा नंदी केश्वर लंगर कमेटी माशामुन्डा धामी महमाई चंतपुनी सेवक सभा किला महला की तरफ से लंगर लगाएगी मा चमुंडा देवी से हलचल के लिए कैमरामेन रजनी शर्मा के साथ कुश चाबला की लिए पूर। मा चमुंडा देवी से हलचल के साथ कुश चाबला की लिए पूर। मा चमुंडा देवी से हलचल के साथ कुश चाबला की लिए इतनी सुन्दर। और इतनी बड़ी वगस्त है। देखिए इस से बड़ा कोई अच्छा काम नहीं हो सकता है। मैं सभी जो ट्रस्ट के सिदस्य है। जो सुन्ती है उनके सिदस्य है। और जिन जिन कभी यहां पे सही होग है। उन सब करता हूं। और आसा करता हूं कि पातराणी। आप सब की और जित्री वी सद्धालों यहां पे आयों की माने कामरा प्रूली करें। और ऐसे ही यह सेवा जो है आपकी सद्धालों के लिए चलती रहें। मैं आपको एक बार बदाई जिरता हूं। जैमा भावाजीब साथे लंगर देवी सेवाट शांग के सारे मेंबरा ने जिलंदर तरह मिशाला देवीच हार साल दी तरह जिजी शीतन दीजी जी अश्रीदवाग नाल की अपादे हार साल मंगर लगाने तरही शनाम नहीं। जैमा भावाजीब साथे लंगर देवीच हार साल मेंबर आगे से लंगर लगाने हैं। जैमा भावाजीब साथे लंगर लगाने हैं। विपन चड़ा योकी अपने संसारे के आत्रा पून करप्रभु जन्नमी ज्वावे राजे हैं। की आत्मिक शांती के लिए रस्म पकड़ी श्री महालक्षमी मंदिर जेल रोड चालंद में कीगी। इस मौके पर पंडितों ने श्री गरूर परांची के बाट का भूग डालकर स्वर्गी विपन चड़ा की यात्मिक शांती है तो प्रात्ना की। इस मौके पर एआईजी क्राइम ब्रांच रिचागनी होतरी पूर्व विधायक रिचंदर बेरी एवं पारिवारिक सदस्यों में पतनी अरुना चड़ा, मियंक चड़ा, अरजुन चड़ा, सहीद शहर के राजने तेक समाचिक तथा धार्मिक पर्क से जुड़े लोगों पहुंचकर स्वर्गी विपन चड़ा को भाविनी शर्धान चरी भेंट की कि अब क्या हो का हम उनके बिना कैसे जियें शायद ये दिल में बार बार ये प्रशना रहा है उनके बिना हुन कैसे जियें और आंसों में चलग रहे हैं क्योंकि एक ऐसा व्रिक्ष था जिसकी पानना में चोटे-चोटे बहुते बंकर बड़े हुए और आज वो व्रिक्ष मुचड इस संसार को छोड़ कर चला गया और हमारे अंदर दुख है कि कांश हम बंदवान को कहें कि उन्हें वापस करता हुए हर एक का कोई न कोई बेचड़ा है बहुत जो दिल के करीब था जिनके बिलन लगता था कि हम रह नहीं सकते हुए वो कही न कहीं हमें छोड़ कर चल जाता है और भगवान से हम कहते हैं भगवान कांश आप कुछ ऐसा करो या आपने वो ताकत नहीं कि हमें को वापस ला कर दे दो तो ऐसा ही प्रश्ण रटे को भगवान मेरे पुत्र को वापस कर दो तो अगवान में कहां कि मैं बापस तो कर दोगा मेरे में इतनी शक्ती है पर ये एक स्विस्टी का चक्र है जसमें टैर है जो आज़ा ये जीवन चक्र है जनम के बाद जीवन इसके जो शरीक शोटे हैं तो पेले हैं चल बसा और अब अंतमी हल्चल की गतिविदियों पर एक नज़र फिर से नमस्कार हल्चल में आपका स्वागत है सबसे पहले नज़र डालते हैं अपने शहर और रासपास की हल्चल पर फरीद कोट पुलिस ने एक बज़ूर की कतल की गुत्थी को 24 गंटों में सुलजाया पतनी ही निकली कातिल जालांधर ग्रामीन पुलिस ने दो नशाद तसकर महिलाओं को पिया कबू पांच ग्राम हेरुईन की ब्रह्म अमरिस्तर के 18 दूलों में दो पक्षों में हुआ विवाद एक पक्ष के दो लोग रुए घायल इसके साथ ही अब तक की गतिविधिया समप्थ होती है और तासा और जानकरी के लिए दिखते रही हल जो अबना की पिति-एक पिति-चार्प ग्रिफ आशी आशानकरी के आशानकरी के ब्लाबे सकते हैं झाल